Students, welcome to my YouTube channel Om Education. In this video, we are going to practice a present continuous tense in affirmative sentence with 50 plus examples. If you haven't learned rules of present continuous tense, then go to the playlist and click on tense, uh, then learn rules from there. Present continuous tense identify Hindi वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ आदि लगा रहता है। इसको पहचानने के लिए हिंदी वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ आदि शब्द लगा रहेगा। स्ट्रक्चर अफर्मेटिव सेंटेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद helping verb is am are subject के अकॉर्डिंग आएगा, इसके बाद वर्ब में आईएनजी, इसके बाद ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बाद अदर रहेगा। आई के साथ एम का यूज़ करेंगे, यू के साथ आर का, दे के साथ आर का यूज़ करेंगे, वी के साथ आर का यूज़ करेंगे, ही के साथ इज़ का यूज़ करेंगे और सी के साथ इज़ का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल देखते हैं। मैं जा रहा हूँ, सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, मैं का आई होगा, आई के साथ एम का यूज़ करेंगे तो I am, इसके बाद वर्ब इसमें जाना है तो जाना का गो होता है, वर्ब में I N G लगाएंगे तो ये हो जाएगा गोइंग। मैं जा रहा हूँ, I am going. इसी तरीके से तुम जा रहे हो तो इसका हो जाएगा यू, यू के साथ आर का यूज़ करेंगे और जाना का गो होता है, वर्ब में I N G लगा देंगे, गोइंग हो जाएगा। तुम जा रहे हो, you are going. वे जा रहे हैं, वे का दे हो जाएगा, दे के साथ भी आर का यूज़ करते हैं और जाना का गो होता है, I N G लगा देंगे, गोइंग हो जाएगा। वे जा रहे हैं, they are going. हम जा रहे हैं तो हम का वी हो जाएगा, वी के साथ आर का यूज़ करेंगे, वी आर गोइंग. हम जा रहे हैं, वी आर गोइंग. इसी तरीके से वह जा रहा है तो वह का ही होता है, ही के साथ इज़ का यूज़ करेंगे, he is going. वह जा रही है, यहाँ पर फेमिनिन जेंडर है तो सी आ जाएगा, वह जा रही है तो इसका हो जाएगा शी इज़ गोइंग. राम जा रहा है, राम यहाँ पर सिंगुलर है तो राम के साथ इज़ का यूज़ करेंगे, राम इज़ गोइंग. नेक्स्ट है राम और श्याम जा रहे हैं। राम और श्याम यहाँ पर दो लोग हैं तो ये प्लूरल हो गया, प्लूरल के साथ आर का यूज़ करते हैं तो ये हो जाएगा राम एंड श्याम, दो लोग हो गए तो आर का यूज़ करेंगे, ये प्लूरल हो गया, इसके साथ आर का यूज़ करेंगे, Ram and Shyam are going. Next example है मैं खा रहा हूँ तो इसका हो जाएगा I am eating.
तुम खा रहे हो तो इसका हो जाएगा यू, यू के साथ आर लगेगा, यू आर ईटिंग. वे खा रहे हैं, वे का दे होगा, दे के साथ आर लगेगा, दे आर ईटिंग. वे खा रहे हैं, दे आर ईटिंग. हम खा रहे हैं, हम का वी हो जाएगा, वी के साथ आर लगेगा, वी आर ईटिंग. वह खा रहा है तो इसका हो जाएगा ही इज़ ईटिंग. वह खा रही है, यहाँ पर फेमिनिन जेंडर है तो वह का सी हो जाएगा, शी इज़ ईटिंग. सुमन खा रही है, सुमन यहाँ पर सिंगुलर है तो इसके साथ इज़ लगेगा, सुमन इज़ खा रही है ईटिंग। सुमन खा रही है, सुमन इज़ ईटिंग. सुमन और पूनम खा रही हैं। यहाँ पर सुमन और पूनम दो लोग हैं तो ये प्लूरल होगा, तो इसका हो जाएगा प्लूरल के साथ आर का यूज़ करेंगे तो इसका हो जाएगा Suman and Poonam are eating. Suman और पूनम खा रही हैं, इसका हो जाएगा Suman and Poonam are eating. ठीक इसी तरीके से मैं दौड़ रहा हूँ तो इसका हो जाएगा I am running. तुम दौड़ रहे हो, यू आर रनिंग. वे दौड़ रहे हैं, दे आर रनिंग. हम दौड़ रहे हैं, इसका हो जाएगा वी आर रनिंग. वह दौड़ रहा है तो इसका हो जाएगा ही इज़ रनिंग. वह दौड़ रही है, फेमिनिन जेंडर है तो सी लग जाएगा, शी इज़ रनिंग. रमेश दौड़ रहा है, रमेश यहाँ पर सिंगुलर है तो रमेश के साथ इज़ का यूज़ करेंगे, रमेश इज़ रनिंग. रमेश और सुरेश दौड़ रहे हैं, रमेश और सुरेश यहाँ पर दो लोग हैं तो ये प्लूरल हो गया, रमेश और सुरेश के साथ आर का यूज़ करेंगे तो ये हो जाएगा Ramesh and Suresh are running. Ramesh और सुरेश दौड़ रहे हैं, Ramesh and Suresh are running. Next example है, मैं भोजन बना रहा हूँ तो मैं का आई हो जाएगा, आई के साथ एम का यूज़ करेंगे और यहाँ पर वर्ब बनाना है तो भोजन बनाना का कुक होता है तो I N G लगा देंगे, कुकिंग हो जाएगा।
मैं भोजन बना रहा हूँ, I am cooking भोजन का फूड। मैं भोजन बना रहा हूँ, I am cooking food. इसी तरीके से तुम भोजन बना रहे हो तो इसका हो जाएगा यू, यू के साथ आर लगाएंगे, बनाना का कुकिंग हो जाएगा और भोजन का फूड। तुम भोजन बना रहे हो, you are cooking food. वे भोजन बना रहे हो तो इसका हो जाएगा they are cooking भोजन का फूड। वे भोजन बना रहे हैं, they are cooking food. हम भोजन बना रहे हैं, we are cooking food. वह भोजन बना रहा है तो इसका हो जाएगा he is cooking भोजन का फूड। वह भोजन बना रहा है, he is cooking food. वह भोजन बना रही है, फेमिनिन जेंडर है तो सी आ जाएगा, she is cooking food. वह भोजन बना रही है, she is cooking food. Ramesh भोजन बना रहा है, रमेश सिंगुलर है तो रमेश के साथ इज का यूज़ करेंगे, Ramesh is cooking food. Ramesh भोजन बना रहा है, Ramesh is cooking food. Ramesh और सुरेश भोजन बना रहे हैं, यहाँ पर रमेश और सुरेश दो लोग हो गए तो ये प्लूरल हो गया, तो इसका हो जाएगा रमेश एंड सुरेश, प्लूरल है तो आर लगेगा, Ramesh and Suresh are cooking food. Ramesh और सुरेश भोजन बना रहे हैं, Ramesh and Suresh are cooking food. Next example, मैं स्कूल जा रहा हूँ तो इसका हो जाएगा आई, आई के साथ एम, जाना का गो होता है, I N G लगा देंगे, गोइंग हो जाएगा, I am going to school. मैं स्कूल जा रहा हूँ, I am going to school. इसी तरीके से तुम स्कूल जा रहे हो तो you are going to school. We, वह स्कूल जा रहा है, इसका हो जाएगा he is going to school. वो, वे स्कूल जा रहे हैं तो इसका हो जाएगा they are going to school. हम स्कूल जा रहे हैं, we are going to school. वह स्कूल जा रही है, फेमिनिन जेंडर है तो she, she is going to school. Geeta school जा रही है, गीता यहाँ पर सिंगुलर है तो गीता के साथ इज़ का यूज़ करेंगे, ये हो जाएगा Geeta is going to school.
सीता और गीता स्कूल जा रही हैं। सीता और गीता दो लोग हैं यहाँ पर, तो आर का यूज़ करेंगे। Sita and Geeta are going to school. Sita और गीता स्कूल जा रही हैं। Sita and Geeta are going to school. Next example है, मैं काम कर रहा हूँ। तो सबसे पहले सब्जेक्ट मैं का आई आई हो जाएगा, आई के साथ एम का यूज़ करेंगे। इसके बाद काम करना का वर्क होता है, वर्क मीन्स काम करना, I N G लगा देंगे तो वर्किंग हो जाएगा। मैं काम कर रहा हूँ, I am working. मैं अपना काम कर रहा हूँ, यहाँ पर अपना आ गया, अपना आ गया तो ये काम यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो जाएगा और करना का डूइंग लगाएंगे। तो मैं अपना काम कर रहा हूँ, इसका हो जाएगा I am doing. अब यहाँ पर वर्ब डूइंग हो जाएगा, I am doing अपना काम, आई के साथ अपना के लिए माई का यूज़ करेंगे। मैं अपना काम कर रहा हूँ, I am doing my work. तुम काम कर रहे हो तो इसका हो जाएगा you are, अब इसमें अपना नहीं है तो यहाँ पर काम करना वर्ब होगा, तो इसका हो जाएगा you are working. यहाँ पर डायरेक्ट वर्किंग लिखेंगे, लेकिन तुम अपना काम कर रहे हो, यहाँ पर अपना आ गया तो ये काम ऑब्जेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर वर्ब डूइंग लगाएंगे। तुम अपना काम कर रहे हो तो इसका हो जाएगा you are doing, तुम के लिए अपना की spelling your, you are doing your work. तुम अपना काम कर रहे हो, you are doing your work. We अपना, वे काम कर रहे हैं, यहाँ पर अपना नहीं है, ओनली काम करना है तो they are working. वे काम कर रहे हैं, they are working. वे अपना काम कर रहे हैं, यहाँ पर अपना आ गया तो ये काम ऑब्जेक्ट हो गया, तो इसका हो जाएगा they are, अब यहाँ पर डूइंग लगाएंगे, they are doing. वे के साथ अपना के लिए देयर का यूज़ करते हैं, they are doing their work. वे अपना काम कर रहे हैं, they are doing their work. हम अपना काम कर, हम काम कर रहे हैं तो इसका हो जाएगा we are working. अपना आ गया तो इसका हो जाएगा we are, अब करना का डूइंग। We के साथ अपना के लिए आवर का यूज़ करते हैं। हम अपना काम कर रहे हैं, we are doing our work.
नेक्स्ट एग्जाम्पल है, वह काम कर रहा है तो इसका हो जाएगा ही is working. वह अपना काम कर रहा है, यहाँ पर अपना आ गया तो इसका हो जाएगा ही is doing. ही के साथ अपना के लिए हिज का यूज़ करेंगे, he is doing his work. वह काम कर रही है, फेमिनिन जेंडर है तो शी is working. वह अपना काम कर रही है तो इसका हो जाएगा शी is doing, सी के साथ अपना के लिए her, she is doing her work. वह अपना काम कर रही है, she is doing her work. Shyam काम कर रहा है, श्याम यहाँ पर सिंगुलर है, श्याम सिंगुलर है तो श्याम के साथ इज़ का यूज़ करेंगे, श्याम इज़, श्याम काम कर रहा है, श्याम इज़ वर्किंग, काम करना का वर्किंग। श्याम काम कर रहा है, श्याम इज़ वर्किंग. श्याम अपना काम कर रहा है तो इसका हो जाएगा श्याम इज़, अपना यहाँ पर आ गया तो doing, Shyam is doing. Shyam singular है, सिंगुलर के साथ अपना के लिए his, Shyam is doing his. चूँकि श्याम सिंगुलर भी है और सॉरी मैस्कुलिन जेंडर में है तो इसलिए यहाँ पर हिज आएगा, Shyam is doing his work. Next है सीता अपना काम कर रही है, यहाँ पर सीता सिंगुलर है लेकिन फेमिनिन जेंडर है तो इसका हो जाएगा सीता इज़ डूइंग, क्योंकि इसमें भी अपना आया है तो Sita is doing, feminine gender है और सिंगुलर है तो यहाँ पर हर आएगा, Sita is doing her work. Sita अपना काम कर रही है, Sita is doing her work. Ram और श्याम अपना काम कर रहे हैं, राम और श्याम यहाँ पर प्लूरल आ गया है तो इसका हो जाएगा Ram and Shyam, Ram and Shyam are, यहाँ पर भी अपना आया है तो doing, Ram and Shyam are doing, चूँकि ये प्लूरल है तो अपना के लिए यहाँ पर दियर आएगा, Ram and Shyam are doing their work. Ram और श्याम अपना काम कर रहे हैं, Ram and Shyam are doing their work. Students, आपको हमारे यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.